नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि वीडियो को लेकर, वीडियो के रिजल्ट को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो चिंतित हैं कि किस समय पर आएगा वीडियो रिजल्ट, और काफ़ी लंबे समय से जो है बच्चे परेशान हो रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी स्टूडेंट से पहले मैं उन सभी यूट्यूबर से भी कहना चाहूँगा कि जिन यूट्यूबर्स की आप वीडियो देखते हैं उन सभी से आप कमेंट्स कीजिए उन सबको, और आग्रह कीजिए कि वो सभी जो है ते, तेरह तारीख के लिए बच्चे जो हैं आयोग जा रहे हैं। तो मैं कोशिश करूँगा कि आप लोग सभी अपने अपने जिन जिन यूट्यूबर को फॉलो करते हैं या जो भी इस पर वीडियो संबंधित वीडियो बनाते हैं वो सभी तेरह तारीख के लिए जो है अपने अपने वीडियो पर बच्चों को कहिए, क्योंकि कुछ बच्चे जब जा रहे हैं वीडियो के रिजल्ट के लिए आयोग में तो तभी आप लोग पहुँचोगे, तभी कुछ होगा, क्योंकि जब तक आप लोग वहाँ नहीं जाओगे आपका रिजल्ट तैयार है, सब चीज़ तैयार है, और आपको यही पता है कि जब तक रिजल्ट नहीं आएगा आगे की प्रक्रिया नहीं होनी है। तो इसलिए आप सब लोग इस पर थोड़ा सा एक वीडियो बनाकर लोगों को एकजुट कीजिए कि तेरह तारीख को जो है आयोग जो जा रहे हैं बच्चे उनके साथ कोऑपरेट करें। और ऐसा नहीं है कि एक दो बच्चे के ही जाने से वहाँ काम होगा, क्योंकि जब आपका रिजल्ट आने वाला है तो फिर आ, ये देखिए कि आप लोगों को एकजुट होना पड़ेगा, क्योंकि एक दो बच्चे के बस की बात ये नहीं है, ठीक है। और होने की बात यह है कि अगर आप लोगों ने आयोग में जाकर अपने रिजल्ट के लिए अधिकार नहीं मांगा, अपने रिजल्ट के लिए नहीं कहा, तो फिर तुम्हें पता है सोलह तारीख के बाद जो है आचार संहिता लग जाएगी, यानी कि सोलह मार्च को आचार संहिता लग जाएगी। तो आपका रिजल्ट जो है सोलह मार्च तक अगर नहीं आया, अगर आपका रिजल्ट सोलह मार्च तक नहीं आया तो फिर ये समझ लीजिए कि रिजल्ट बहुत लंबा जाने वाला है। समझ गए नहीं कि तुम्हें पता है डिले रिजल्ट होने का मतलब है कि कोई ना कोई कारण आयोग के द्वारा बताया जाना, ठीक है भाई। तो इसलिए आप जब तक आप अपने अधिकारों के लिए नहीं लड़ोगे, जब तक अपने अधिकारों को नहीं मानोगे मांगोगे, जब तक आपके रिजल्ट को डिले किया जाएगा। लिस्टिंग में आपका रिजल्ट है, सारा काम हो चुका है, रीचेकिंग भी हो चुकी है, सारे काम हो चुके हैं वीडियो के। अगर आप तेरह तारीख में चले गए, तेरह फरवरी को लोग जा रहे हैं, क्योंकि ग्यारह फरवरी और मैं आपका पेपर है बच्चों का आर ओ आर ओ का, तो उसके बाद जो है तेरह फरवरी जो है लोग बच्चों ने निर्धारित की है डेट कि बारह फरवरी तेरह फरवरी को जाकर वहाँ पर सभी बच्चे जो है आयोग में और एक बार और कंफर्म करेंगे, क्योंकि जब दिसंबर में गए थे बच्चे तो उस टाइम पर बताया था कि दिसंबर महीने माह में ही आपका रिजल्ट आ जाएगा। फिर जनवरी में गए तो आयोग में जवाब मिला कि जनवरी में भी रिजल्ट आ जाएगा। तो रिजल्ट आपका डिले होता चला जा रहा है, रिजल्ट होता चला जा रहा है। अगर आपका मार्च में रिजल्ट नहीं आया तो फिर आपका एक साल रिजल्ट जो है फिर डिले हो जाएगा, भर्ती एक साल और डिले हो जाएगी। इसलिए अब रही बात ये वीडियो वालों की, वीडियो के साथ साथ जो है कंबाइंड टेक्निकल वालों का भी लिस्टिंग में नंबर एक पर आपका रिजल्ट था, जो लिस्टिंग थी आपकी उस पर नंबर एक पर जो आपका रिजल्ट था, और फिर भी उसका रिजल्ट अभी पब्लिश नहीं किया गया। तो देख लो, या तो तेरह तारीख तक वो रिजल्ट पब्लिश हो जाता है, और अगर तेरह तारीख तक पब्लिश नहीं होता है तो आप लोग भी वीडियो रिजल्ट वालों के साथ जो है एक बार चले जाओ, क्योंकि अगर आप भी चले गए तो फिर यह है कि आपके भी रिजल्ट की बात जब भी हो जाएगी। और सही बात यह है कि दोनों रिजल्ट जो है बहुत ज़रूरी भी हैं, क्योंकि बहुत पुरानी भर्ती है, यानी कि Combined technical की बहुत पुरानी भर्ती हो चुकी है और उसके बाद जो है आपकी वीडियो की भर्ती भी जो है बहुत पुरानी हो चुकी है, दोनों बहुत पुरानी भर्ती है। और अगर आप इन भर्तियों के लिए अपने आयोग पर जाकर अपनी मतलब मांग नहीं करोगे और पूरी तरीके से पुष्टि कीजिए, वहाँ पर जाकर उनसे कहिए कि रिजल्ट हमारा क्या है, क्या चल रहा है रिजल्ट में। क्योंकि देखिए ऐसा कोई भी यूट्यूबर, मैं हूँ या कोई और भी यूट्यूबर हो, अगर बार बार आपको रिजल्ट के लिए अधिकारीगण से बात करेगा, वहाँ जाएगा, तो उनसे ना इरिटेट हो जाएंगे, सब इरिटेट हो जाएंगे। साथ ही साथ सोर्सेस पर भी जो भी पूछता है कि अगर मान लीजिए हमारे सोर्सेज हैं, किसी और यूट्यूबर के सोर्सेज हैं, वो भी जब मालूम करते हैं कि सर रिजल्ट कब आ रहा है, तो उन्हें भाई एक ही बात दी जाती है कि बस सात दिन में रिजल्ट आ जाएगा, छः दिन में रिजल्ट आ जाएगा, आठ दिन में रिजल्ट आएगा। तो इसलिए फ़िलहाल में एक अकेले किसी से नहीं होने का, यहाँ पर आप लोगों को भी जागना होगा, ठीक है। एक यूनिटी होनी चाहिए और उसी यूनिटी के साथ जो है आप अपने रिजल्ट के बारे में थोड़ा सा बात करिए, क्योंकि रजाई में बैठकर, अपने बिस्तर में रहकर, घर पर रहकर तो आपका रिजल्ट नहीं आने वाला है जब तक आप थोड़ा मेहनत नहीं करोगे रिजल्ट के लिए, ठीक है। कुछ बच्चे जाते हैं वहाँ पर, बहुत सारे लोग गए भी थे रिजल्ट के लिए, तो वहाँ पर वही बीस पच्चीस इकट्ठे हो पाते हैं। फिर उनसे पता चलता, आयोग भी लगता है कि बच्चे सीरियस हैं ही नहीं, क्योंकि बीस पच्चीस का तो रहा ये रिजल्ट। उन्नीस सौ तिरपन पोस्ट है और उन्नीस सौ तिरपन पोस्ट में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है और जिनके अच्छे नंबर हैं, उनमें से भी बीस पच्चीस लोग ही सीरियस हो पाते हैं, वहाँ जाते हैं। अब रिजल्ट के लिए कमेंट्स आप सब लोग करते हो, तो थोड़ा सा आप भी कुछ काम कीजिए, ठीक है भाई। हम लोग जितना पूछते हैं हमसे यही बताया था कि इन सात दिन में रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट बिल्कुल तैयार है, ऐसा है वैसा है, तो यही आंकड़े हम आपको भी देते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा आप भी एक आध दो बार थोड़ा सा काम आप भी कर लीजिए, एक बार आयोग जाइए, तेरह तारीख सब जाने के आयोग बात कर रहे हैं, तो अगर आप तेरह तारीख जाते हो तो शायद फिर आपका रिजल्ट जो है फर, फरवरी फरवरी में जो है आपका रिजल्ट पाँच से छः दिन में ही रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और साथ ही Combined technical वालों से भी यही कहना होगा कि आप लोग भी इन्हीं के साथ जो है जुट हो, एकजुट हो जाइए और सात तारीख में, सॉरी तेरह तारीख में ही इनके साथ ही वहाँ पर जाकर अपने रिजल्ट के लिए बात कीजिए, क्योंकि ये दोनों रिजल्ट जो है बहुत अहम होने वाले हैं। क्योंकि इस माह में अगर ये रिजल्ट नहीं आए हैं तो फिर ये समझ लीजिए आपको बहुत लंबे समय तक इंतज़ार करना पड़ेगा रिजल्ट के लिए। तो मेरा तो बस यही कहना था कि और ज़्यादा मैं लंबी बात करना नहीं चाह रहा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है सब एकजुट होकर अपने रिजल्ट की मांग करें, ठीक है। और जितना हमसे होगा हम भी अपने ग्रुप में, व्हाट्सअप ग्रुप, जितने भी हमारे ग्रुप चल रहे हैं उन सब में हम इस डेट को शेयर करेंगे, जिससे कि बच्चे एकजुट हो जाएँ, ठीक है भैया। और रही बात ये कि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि हमारा एग्ज़ाम है हम कैसे करेंगे, भाई देखो ये तो आपको मैनेज करना पड़ेगा। अब जैसा आपके पास बहाना है ऐसा और बच्चों के साथ पास भी बहाना होगा, ऐसा ही बहाना आयोग के पास भी है। तो अगर बहानों से चलेगा तो फिर आप कमेंट्स कमेंट्स करने से रिजल्ट नहीं आने का, ठीक है। कमेंट्स कमेंट्स करने से रिजल्ट नहीं आएगा कि आप कमेंट्स करते चले जाओ और आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है।
तो फिलहाल मैं इस बात पर थोड़ा सा कमेंट्स करेंगे और अगर जो भी इससे संबंधित बात करनी है हम शाम को नौ बजे लाइव जुड़ेंगे, आप वहाँ पर बात कर सकते हो, ठीक है। तो जैसी बात होगी और आप अपने सवाल जवाब करेंगे, अपने सवाल जवाब रखेंगे हमसे तो हम भी आपको जवाब देंगे, ठीक है। तो तब बात अच्छी होगी, क्योंकि अभी तक जो मेरे दिमाग में प्रश्न उठ रहे हैं कि आप ये क्वेश्चन पूछोगे, ये क्वेश्चन पूछोगे, मैं उसी का आपको जवाब दे पा रहा हूँ। फिलहाल में जब लाइव आएंगे तो आप अपने कमेंट्स करेंगे तो फिर उसमें क्या है कि तुम्हारे कमेंट्स के जो जवाब दिए जाएंगे तो वो अच्छा रहेगा। तो आप नौ बजे जो है जुड़ सकते हो और हम इसी मुद्दे पर बात करने वाले हैं आज नौ बजे, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नौ बजे के सेशन पर। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।